हेलो फ्रेंड्स, आज इस गाड़ी की मैं rubbing करने जा रहा हूं और rubbing से जुड़ी हुई कुछ खास बातें आपके साथ शेयर करूंगा जो कि आपको मालूम होनी चाहिए और शायद इससे पहले आपको किसी ने ना बताई हो। वो सिर्फ इतना बताते हैं कि गाड़ी में शाइन आ जाएगी, गाड़ी चमक जाएगी। तो ये सारी चीज़ों को साइड में रख दीजिए। आप देखिए आपके पेंट की क्वालिटी कौन सी है, आपका पेंट मेटेलिक है या फिर सॉलिड पेंट है और कौन कौन से एंगल हमको ध्यान में रखते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, इस गाड़ी का ये पैनल मैंने पूरा पेंट करवाया है, ये पूरा साइड पैनल पेंट करवाया है और ये पीछे का बम्पर भी साथ में है और ये पूरी रूफ छत मैंने कराई है और ये स्पॉइलर, ये सारी चीज़ें मैंने पेंट करवाई है और इसलिए मैं इस गाड़ी की rubbing करने वाला हूँ। rubbing क्यों करने वाला हूँ? क्योंकि मैंने पेंट जॉब कराया है। ऐसा नहीं कि मैं ऐसे ही पेंट कर रहा हूँ, सॉरी rubbing कर रहा हूँ इस पर शाइनिंग के लिए या किसी चीज़ के लिए। तो फिलहाल तो मैंने ये देखिए लिक्विड सुपर कट का ये क्रीम लिया है, ये भी एक rubbing compound ही है। कोई भी rubbing compound लीजिए, ऐसा कोई इशू नहीं है कि ज़रूरी यही लेना है। लेकिन खास बात यह है कि आपको समझना है कि आपकी गाड़ी को अभी rubbing की ज़रूरत है या फिर नहीं है। गाड़ी को हमारे rubbing की ज़रूरत कब होती है? जब हमारी गाड़ी के ऊपर कुछ पार्टिकल्स जम जाते हैं। जैसे कि हम लोग गाड़ी को वॉश करते हैं, वॉश करके फिर उसको क्लीन नहीं करते, फिर छोड़ देते हैं तो पानी के दाग आ जाते हैं या फिर उस पर पीलापन आ जाता है धीरे धीरे। तो वो पीलेपन की जो थिन लेयर होती है उसको हटाने के लिए हमको rubbing करना चाहिए, ना कि अपने पेंट को शाइन देने के लिए। हम लोग क्या करते हैं, कभी भी पेंट जॉब पेंटर के पास जाते हैं तो वो बोलता है साहब आपकी गाड़ी rubbing मांग रही है, और फिर हमारे मन में भी शक आ जाता है कि हाँ अब हमको rubbing करनी चाहिए, और फिर हम टाइम लगते ही उसकी rubbing पूरी कर देते हैं। गाड़ी की rubbing करना मतलब उसके ऊपर की एक बारीक माइक्रोन में एक लेयर जाती है, वो लेयर ऊपर से हटाई जाती है और वो लेयर हटाई जाती है, उसके बाद अंदर का जो पेंट है वो निकल के आता है। तो जितनी बार हम करेंगे उतनी बार हमारे पेंट के को इफेक्ट होगा। और क्लियर कोट है, अगर आपकी गाड़ी मेटेलिक पेंट में है, ये मेटेलिक अगर पेंट है तो क्लियर कोट है तो उस पर जल्दी इफेक्ट होगा। अभी हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने एक इमेज भेजी थी, उनकी गाड़ी के साथ ये हाल हुआ। तो इसको देखते हुए ही मैंने ये वीडियो बनाना डिसाइड किया कि ये वीडियो मैं बनाऊँ और आप लोगों तक बताऊँ कि क्यों हमको rubbing करानी चाहिए और क्यों नहीं करानी चाहिए। तो उन्होंने ये नुकसान उठाया और पूरी गाड़ी अपनी ख़राब कर ली। जगह जगह देख रहे हैं आप लोग, ये स्पॉट आ गए होंगे। तो इस चीज़ के लिए ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी ज़रूरी है। rubbing हमको करनी कब है? जब हमारी गाड़ी के ऊपर एक लेयर सी बैठ जाती है, मैल बैठ जाता है, उसके बाद ही करनी। अदरवाइज या तो आपने कहीं पेंट जॉब करवाया है या कहीं गाड़ी खड़ी रही उसके ऊपर रफ की छींटें आ गई हैं तो फिर आप कर लीजिए rubbing. लेकिन हाँ, बहुत हिसाब से। मशीन की rubbing को मैं अच्छा नहीं समझता, मैं समझता हूँ कि हाथ से rubbing ज़्यादा अच्छी होती है। हाँ, टाइम को बचाने के लिए हम लोग मशीन का यूज़ कर सकते हैं कि ठीक है टाइम कम लगेगा, हाथ से थोड़ी सी मेहनत इसमें ज़्यादा लगती है। तो अभी मैं rubbing करके भी दिखाता हूँ आपको। ये पैनल है, देखिए ये पैनल थोड़ा सा रफ पड़ा हुआ है, इन लोगों ने मशीन से rubbing की लेकिन वो इफेक्ट नहीं आया। और ये साइड देखिए मैंने इस क्रीम से rubbing की है, ये अलग ही दिख रही है और ये एरिया अभी डल है। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा लगाऊंगा इस क्रीम को और क्रीम लगा के रब कर दूंगा, थोड़ा सा छोड़ूंगा इसको और फिर इस पर सिंपल पानी लगा के और इसको रब करना होगा। रब हमको बिल्कुल सर्कुलर मोशन में करना होता है दोनों साइड से, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज।
वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल, और इसमें थोड़ी सी मेहनत लगती है, हाथ से rubbing करने में थोड़ी मेहनत लगेगी, लेकिन हाँ ये देखिए ये पेंट इसका ऊपर का जो रफ था वो इसमें आ रहा है, क्योंकि ये सॉलिड पेंट है, इसके ऊपर एक क्लियर की लेयर नहीं चढ़ी हुई है, क्लियर इसके अंदर ही मिक्स रहता है। और जो आपका मेटेलिक पेंट होगा वो मेटेलिक पेंट में क्या होगा कि एक क्लियर का कोट अलग से ऊपर से किया जाता है। तो ये देखिए मैं इसको अच्छे से कर रहा हूँ। तो ये एरिया तो लगभग मैंने कर लिया था, ऊपर का मुझे करना बाकी था। तो जितना मैंने इसको करता हूँ ऊपर का पेंट की लेयर आती जाती है। तो अब आप समझ सकते हैं पेंट की ऊपर की एक लेयर आती है, क्योंकि इसमें एक्स्ट्रा लेयर है, रफ है। जब हम लोग स्प्रे करते हैं तो एक धुएं टाइप का उठता है, तो नीचे जो पेंट लगना है लगता ही है, लेकिन एक वो धुएं टाइप का जो आता है वो उससे रफ आ जाता है। तो उस रफ को क्लियर करने के लिए मैं इसमें थोड़ी सी rubbing और डीप से करूँगा, और डीप से कर रहा हूँ, हाथ से कर रहा हूँ तो मुझे इफेक्ट मालूम हो रहा है कि कितना है। अगर मैं मशीन से करता तो वो जितनी भी कोटिंग हटाता रहता, हमको इतना पता नहीं चलता। तो ये देखिए मैंने इसको किया अच्छे से, थोड़ा टाइम लगा इसमें, लेकिन हाँ इसमें शाइन आने लगी। ये देखिए अब इसमें शाइन आ गई है। अब इसके बाद मैं ये साइड पैनल भी करूँगा इसका, ये वाला पैनल जो कि मैंने ये भी पेंट करवा के लिया है। ये देखिए यहाँ लगाया मैंने, और ये पूरा जो पेंट जॉब कराया था मैंने, ये लगभग मुझे तीन हज़ार पाँच सौ रुपये लगे थे इसमें rubbing के साथ, जिसमें कि मेरा पिछला बम्पर भी रिपेयर हुआ था, वो पूरा कट गया था वो, तो उसमें बम्पर रिपेयर हुआ और बम्पर पेंट हुआ और ये पूरा पैनल पेंट हुआ और ऊपर की रूफ पेंट हुई। तो इसके ऊपर भी एक वीडियो बनाऊंगा मैं कि आ, इतने कम पैसे में मैंने इसको कैसे कराया और कैसे हम लोगों को कराना चाहिए। तो ये देखिए फाइनली इसको भी मैं rubbing कर रहा हूँ उसी तरीके से जैसे मैंने बताया। हाथ से मैं इसको बार बार बीच में चेक कर लेता हूँ कि शाइनिंग कितनी है। लगता है आपको इतना इफेक्ट आ गया है तो फिर उसके बाद रहने दीजिए। हम जब इसको rubbing करते हैं तो हमारे हाथ में फीलिंग आती है, ऐसा नहीं है कि हमको पता नहीं चलेगा, हमको हाथ लगाएंगे तो फीलिंग आएगी कि हाँ ये शाइनिंग आ चुकी है। और किसी भी एक जगह पे एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाना है, तब लगाना है जबकि देखना है कि वहाँ पे हमारे कुछ प्रॉब्लम है तब, अदरवाइज ऐसा एक्स्ट्रा इसको एक जगह पे नहीं लगाना है, बराबर सब जगह लगाना है। तो ये देखिए ये मैंने यहाँ पे लगाया और ये एरिया भी चमकने लगा, और जबकि उधर का एरिया मैंने भी छोड़ रखा है, वो भी दिखाऊंगा आपको, वो अभी रफ का रफ ही है। इसको थोड़ा सा मैं करता हूँ क्लियर, साफ करके, और ये देखिए ये यहाँ का एरिया जो है, अब ये देखिए मैंने rubbing कर ली इस पर जितनी मुझे चाहिए थी, इसमें क्लियर शाइनिंग आ गई। और यहाँ जो एरिया है जो इन लोगों ने मशीन से करके दिया था वो इतनी शाइनिंग उसमें नहीं है। तो अब ये इफेक्ट इसका विजुअल दिख सकता है हम लोगों को कि ये इतना इफेक्ट है। तो इसी हिसाब से हमको rubbing करनी है। मेटेलिक पेंट पे थोड़ा सा बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत होती है, सॉलिड पेंट पे फिर भी एक बार को चल जाता है। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.